Hello everyone, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. आज हम पढ़ने वाले हैं Evolution of Life Forms के बारे में। ओरिजिन ऑफ लाइफ हम पहले ही पढ़ चुके हैं। तो यहाँ पे बताया जाता है कि कन्वेंशनली रिलीजियस लिटरेचर हमें बताता है स्पेशल क्रिएशन थ्योरी के बारे में कि सब कुछ ऑटोमेटिक एक ही बार में बन गया था, ऐसा लोगों का मानना है। सब कुछ एज सच क्रिएटेड था, 4000 साल पहले का पूरा पृथ्वी है, ऐसा भी लोगों का मानना है। इन आइडियाज़ को नाइनटीन सेंचुरी में चैलेंज किया किसने? डार, एच एम एस बीगल पर ट्रैवल करने वाले डार्विन ने। उसने कहा कि सिमिलैरिटीज़ होती हैं, चीज़ें एज सच नहीं होती। वो सिमिलैरिटीज़ अभी के ऑर्गेनिजम्स के साथ नहीं, उससे पीछे वाले ऑर्गेनिजम्स के साथ भी ऐसी सिमिलैरिटीज़ पाई जाती हैं, right. Any population has inbuilt variations, उसके अंदर बिना इन्वायरमेंट में चेंज के पहले वेरिएशंस होती हैं जो उसको बेहतर अलाउ करती हैं। याद रखना, इनबिल्ट है कंडीशन में सर्वाइव करना, दूसरे से ज़्यादा बेटर ब्रीड करना, यानी कि रिप्रोडक्टिव फिटनेस जो है उसकी बेहतर होती है, जिससे कि उसकी प्रोजनीज ज़्यादा आती हैं और वो नेचर में सिलेक्ट बार-बार होता है। इसको बोलते हैं नेचुरल सिलेक्शन। अल्फ्रेड वेलेस ने भी कुछ इसी तरीके के रिजल्ट दिए थे मैले आर्किपेलागो में पढ़ते हुए। All the existing life forms share common ancestors. However, these ancestors are present at different periods in the history of Earth. सभी एंसेस्टर्स जो हैं अलग-अलग समय पे प्रेजेंट थे और सिमिलैरिटी सभी में आज भी प्रेजेंट है। और हमने पृथ्वी को तीन हिस्सों में बांट दिया है पृथ्वी के समय को, epochs, periods and eras. Geological history को तीन हिस्सों में बांट दिया है। जियोलॉजिकल हिस्ट्री बायोलॉजिकल हिस्ट्री से कोरिलेट करती है और कॉमन कंक्लूजन ये है कि पृथ्वी 4000 साल पुरानी नहीं है जैसा आप बोल रहे थे अभी थोड़ी देर पहले, बल्कि ये बिलियंस ऑफ ईयर्स ओल्ड है। Thank you so much for watching, keep supporting us.